बसकार दोस्तों मेरा नमें बीजे एक बार आप देख रहे हैं कॉमिक्स पिटारा चैनल को तो चलिए दोस्तों हम लोग कॉमिक्स पढ़े थे फैसन किलर जो कि तिरंगा की कॉमिक्स है इसका पहला और दूसरा पार्ट मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है पहले और खच इस बार इसे पूरी तैयारी के साथ भेजा गया है मेरा सक सही निकला मेरे ढाल की तेजधार भी इसकी ड्रेस को नहीं फाड़ पा रही है और ना मेरे परचंडवार इस पर असर कर रहे हैं इसके होस्टिकाने लगाने के लिए तो कुछ और सोचना होगा ये जरजर दिवार ठीक रहेगी जिसके पास वो खड़ा है तिरंगा के हांस से छुटी ढाल ले कई सो साल पुरा ने उस दिवार के अस्तित्त को हिला डाला भड़ाख दूसरे इचन वो दिवार भरबरा कर उस मुसीवत पर आगिरी घर दिवार के मल्वे ने उसे अपने नीचे दबा लिया है लेकिन क्या वो मल्वा उसे दबाय रख पाएगा सायर नहीं या उफ इसे मल्वे के नीचे दबा कर सांथ करने का आइडिया फेल हो गया तो कुछ और सोचना होगा धड़ाक जब तक इसके सरीर पर उसके अनोके ड्रेस मौजूद है तब तक कुछ भी सोचना वेकार है और उसके ड्रेस उसके सरीर पर हमेशा रहेगी क्योंकि ना तो वो फट सकती है और ना उसके सरीर से उतर सकती है क्योंकि वो उसके सरीर से ठीक वैसी चिपकी हुई है जिसे नागराज के सरीर से उसके ड्रेस चिपकी रहती है मेरे ख्याल से मैं गलत सोच रहा हूँ नागराज के सरीर पर जो है वो उसके ड्रेस नहीं बलकि उसकी खाल है जिसे उतारा नहीं जा सकता जबकि इसके सरीर से जो चिपकी है वो ऐसी ड्रेस है जिसे जब चाहे पहना और उतारा जा सकता है यानि मुझे इस ड्रेस को फारने की नहीं उतारनी की सुचनी है और इसकेन टैट बिना जोड की इस ड्रेस को उसके सरीर से उतारने का मुझे एक रास्ता सुझाई दे रहा है मिट्टी की इस हांडी के रूप में जिसमें वो सरसो का तेल भरा हुआ है जिसे तुरंखा दिये में जलाता है मुझे इस सारे तेल को इसके सिर पर गिराना है ताकि वो इसके गर्दन पर मौझूद ड्रेस के किनारों में घुसकर ड्रेस में चला जाए तेल तो वहां पहुंच रहा है जहां मैं उसे पहुंचाना चाहता था अब मुझे अपने जान पर खेल कर करना है सबसे जरूरी काम इसे नीचे गिराने का और इसके पैरों से इसके ड्रेस को खीचने का क्योंकि ये पैरों की तरब से खीचने से उतरेगी सरसो की तेल की चिकनाहार की वज़े से ड्रेस एक जटके में ही तिरणगा के हाथ में आ गई हाथ ओ नंगे भया अब बता तैया क्या करूँ तुझे मारूँ या छोड़ दूँ चल ना मारता हूँ ना छोड़ता हूँ तुझे बेहोस कर देता हूँ धड़ाम आँ ड्रेस की बिना वो तिरंगा का एक पंच भी नहीं सह पाया और उसे बेहोस करके तिरंगा जैसे तुरम खान की तरफ पड़ा मैं तुम्हें पहचान गया तुम तिरंगा हो अब तुम मुझे मारोगे आया तुम मैं यहां इसी काम के लिए था लेकिन अब मैंने अपना इरादा बदल लिया है अब मैं तुमसे सिर्फ एक सवाल पूछूंगा तुम तुमसे ड्रेस कौन बनवाता है मुझे नहीं पता आज के फैसन के अंदरधून दोड में जब किसी ने मेरी पुस्तेनी कला की कोई इज़त नहीं की तो मैंने उसे कोड़ियों के मूल बेचना सुरू कर दिया ऐसे में मैं यह नहीं देखता कि खरीदार कौन है इसलिए जब मैं यहां आया तो तुमने मुझे खरीदार का आदमी समझा लेकिन तुम यहां आये क्यों थे इसकी लंबी कहानी है संचेप में इतना समझ लो कि तुम्हारी बनाए ड्रेसों के बलबर कोई बहुत बड़ा खेल खेल रहा है और निसाना तुम्हें बनाया जा रहा है और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि एक तो इस हमलवार का संबन तुरम खान से नहीं है और दूसरा तुरम खान जैसा जो सक्स थोड़े से रुपएयों के लिए अपने बनाए ड्रेसों को बेश सकता है वो अपरादी हर्गिस नहीं हो सकता क्योंकि अपरादी दौरा इसमाल की जाना वाली ड्रेसों में केमिकल और आधनिक पधिती से लगाई जाने वाले सुईयों को वही लगवा सकता है जो लाखों में खेलता हो और क्या वो ये सिर्फ इसलिए कर रहा है क्योंकि वो फैसन डिजाइनर नीतू वेरी की हत्या करना चाहता है वो कौन है नहीं यहां मुझ पर होने वाला हमला बता रहा है कि मामला सीधा नहीं है इसमें कोई लाख सिपा हुआ है कोई बहुती गहरा राज और मुझे इस राज की तह तक पहुँचना है और वहां पहुँचने में यह सायद मेरी मदद कर सके नहीं इस मामले में फिलाल तो यह तुमारी कोई मदद नहीं कर सकता तिरंगा क्योंकि पिछले हमलवार की तरह इसका भी दिलों दिमाग सुन होकर रह गया है और ऐसा हुआ है ताकत बढ़ाने वाले उन केमिकलों की वज़े से जो इनके ड्रेसों में लगी सुयू की जरीये इनके सरीर तक पहुँचे इनके दिलों दिमाग से जब उन केमिकलों का असर खत्म होगा तभी कुछ हो सकता है और उस असर को खत्म होने में काफी समय लग सकता है यानि मुझे मुझे अपरादी तक पहुँचने के लिए कोई दूसरा रास्ता खोजना होगा लेकिन कैसे तिनंगा अपने मंजिल पर पहुँचने के लिए दिमाग लगा रहा था पर कुछ को अपने मंजिल पर पहुँचने के लिए दिमाग लगाने की जरुवत नहीं पड़ती क्योंकि वे अपने मंजिल तक पहुँचने का रास्ता जानते हैं और उस रास्ते पर मोजो रुखाउटों को कैसे दोल किया जाता है ये खूब जानते हैं ओफ ओफ एक और ड्रेस की दर ये भी नीतू बेरी को मारने आया है हमला करो इस पर आँ रास्ता साब था मंजिल सामने थी फैसन डिजाइनर नीतू बेरी के रुप में नहीं मेरे पास मताओ मौत को अपने पास आने से कोई नहीं रोख पाया तू कैसे रोख पाएगी नहीं मैं मरना नहीं चाती मैं मरना नहीं चाती कोई मरना नहीं चाता लेकिन इस तरह भाग कर कोई मौत से बच भी नहीं सकता खच मौत ने नीतू बेरी को अपने आगोस में ले लिया था ऐसे में उसके प्रान पखेड़ू उड़ने ही थे उसके सरीर को बेजान होना ही था दैनिक पॉइंट अफदिली मसूर फैसन डिजाइनर नीतू बेरी की हत्या संध्या क्राइम कवरेज आखिर ड्रेस कीलर नीतू बेरी को मारने में सफल हुआ विस्पूटक खबर थी वो उन सब के लिए जो नीतू बेरी के सुपचिन तक थे ये क्या हुआ जो भी हुआ बहुत बुरा हुआ और वो जो नीतू बेरी के दुस्मन थे अखिर नीतु बेरी मारी ही गई मरना ही था उसे क्योंकि अगर वो नहीं मरती तो उसे फ्रांस में अपने डिजाइन की गई ड्रेसु की कंसेन्टमेंट भेजने का मौका मिल जाता जबकि यह मौका मुझे चाहिए था नीतो बेरी की मौत के बाद ये मौका मुझे मिल गया लेकिन बॉस एक बात समझ में नहीं आई नीतो बेरी को मारने वाला ड्रेस किलर तो हमने भेजा ही नहीं था नहीं भेजा था तो क्या हुआ वो मरी तो मेरा काम तो नीतो बेरी के मरने से ही हल हो गया क्योंकि मैं अभी जिन्दा हूँ तू जिन्दा है ये नहीं हो सकता हम सब ने अक बार में तेरी लास की फोटो देखी है तेरे मरने की खबर पड़ी है उससे क्या होता है क्या लास बनकर फोटो नहीं खिचवाई जा सकती क्या मरनी की जोटी खबर नहीं उड़ाई जा सकती तिरंगा तू यहां कैसे तूस तक पहुंचने के लिए ये सारा खेल मेरा ही रचा हुआ था जब मुझे किसी भी तरह तूस तक पहुंचने का रास्ता नहीं मिला तो मैंने तुछ तक पहुंचने के लिए तेरे मकसद को पूरा करने का फैसला कर दिया और उसके लिए मैंने नीतू बेरी और पुलिस के साथ मिलकर एक प्लान बनाया जिसके मताबिक मैंने ड्रेस किलर बनकर नीतू बेरी के हंत्या कर दी और ये खबर अकवारों में छपवा दी मैं जानता था कि इस खबर को सुनकर तू बहुत खुस होगा नीतु वेरी की मदश से मैं पहले ही इस बात पर नजार रखे हुए था कि आखिर फैसन बिजनेस से जुड़े कि सक्स को नीतु वेरी की मौत से सबसे ज़्यादा फैदा हो सकता है और वो तुम निकले तुम यानी फैसन इंस्टिट्यूट के डिरेक्टर संदीब चोपड़ा ओ नो सर आप इस नकाब के पीछे आप निकलोगे मुझे यकिन नहीं हो रहा लेकिन मैं इस बात को पहले ही जान गया था क्योंकि जब मैं अपरादी तक पहुंचने के सिलसिले में संदीब चोपड़ा से मिला था तो उसने छूटते ही अपरादी के रूप में तुरम खांग का नाम बता दिया था जहां इसने अपना ड्रेस की लग भेज़ कर मुझ पर हमला करवाया ये सब आपने क्यों किया सर इसका जवाब भी मैं ही देता हूँ असल में तुमारे ये सर तुमारी जगा अपने ड्रेस कंसाइटमेंट को फ्रांस भेजना चाहते थे और ऐसा तब तक नहीं हो सकता था जब तक तुम रास्ते से नहीं हर जाती और जानती हो इनकी ड्रेस करसाइटमेंट में कपड़ों के साथ फ्रांस क्या जाने वाला था रक्षा विवाग से उड़ाए गए हमारे देश के हुए महठपून राज जिनके बल पर हमारे देश की सुरक्षा प्योस्ता को चुटकियों में ध्वस्त किया जा सकता है ओ माई गॉड देखो उन सीक्रिट्स फाइलों के बनने को बड़ी सफाई से फ्रांस जाने वाली ड्रेसों में सिल दिया गया है चुकि अत्याधिक चौक्सी के कारण किसी दूसरे तरीके से इन सीक्रिट्स को देश से बाहर नहीं ले जाया सकता इसलिए तुम्हारे सर ने इने बाहर वेजने का ये नयाब तरीका डून निकाला है और ये तरीका सफल भी हो जाता अगर मैंने तुम्हारे सारे अगर मैंने तुम्हारे मारे जाने की योजना बना कर इसे तुम्हारी तरफ से निश्चिन करके इसके गुदाम में रखी इन ड्रेसों की च्छानवीन बारीकी से नहीं की होती तो ओ चाल तुने बहुत अच्छी चली तिरंगा लेकिन अपसोस मुझे पासे फुलटने आते हैं आ नननना आगे मत बढ़ी हो नए तो इसकी मौत का जीमिदार तू होगा ओ संदेप चोपड़ा के धंगी ने तिरंगा के पैरों को फर से चिपका दिया अगले पल संदेप चोपड़ा के हातों से उचली एक कपड़ा तिरंगा के सरीप से चिपक गया तू बहुत कुछ जान गया है तिरंगा इसलिए तेरा मरना बहुत जरूरी है और तुझे मारेगा खास ड्रेस के लिए त्यार किया गया ये खास कपड़ा ये इंसानी सेरे से चिपकने के बाद तब तक नहीं छूटता जब तक इस ड्रेस में लगी छोटी छोटी जहरी लिसुईया इंसान को तडपा तडपा कर नहीं मार डालती संदीच चोपड़ा की बाद खत्म होने के साथ ही तिरंगा के सरीर में तडपन सुरू हो गई चिपकेली की कटी पोच की तरह तडपता तिरंगा नीचे आगी रा तिरंगा के सरीर से चिपका कपड़ा उसे मौद के मुँ में ले जा रहा है आओ हम अपनी अर्बो रुपय की ड्रेस कंसाइंटमेंट लेकर फ्रांस रवाना होते हैं मुझे छोड़ दो मैं तुमारे साथ नहीं जाओंगी चलना तो तुझे पड़ेगा बेबी क्योंकि तू हमारी यहां से निकलने की गरांटी है धाड़ आँ जब लड़की साथ नहीं जा रही है तो क्यों उसके पीछे पड़े हो धाड़ आँ तिरंगा तू तू बच गया यह यह नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता जब बचाने वाली तेरी ड्रेस हो तो क्यों नहीं हो सकता ये देख ये तेरी ही बनाई वो इसकें टाइड ड्रेस है जिसे मैंने तेरी ही ड्रेस की लड़के सरीर से उतारा था मैं इसे अपने ड्रेस के नीचे पहन कर इसलिए आया था क्योंकि मुझे पहले सी ऐसे किसी खत्रे का अंदेशा था इसी की वज़े से उस कपड़े की जहरेली सुया मेरे सरीर तक नहीं पहुँच पाई वो तड़पने करना तक तो मैंने तुझे अपनी तरफ से बेफिक्र रहने के लिए किया था ताकि इस डेस से अखिर इस डेस ने अपना काम कर दिया मुझे बचाने का और तुझ जैसे देश के दुस्मनों को जेल पहुँचाने का और वहां तु अकेला नहीं अपने इस साथियों के साथ जाएगा धार जल्दी तिरंगा ने सभी को बेहोसी के दुनिया में सुला दिया जो जेल की सलाकों के पीछे ही तूटनी थी मेरी समझ में नहीं आरा तिरंगा कि मैं तुम्हारा इहसान कैसे उतारूं मेरे साथ चलो बताता हूँ जल्दी तुरंगा जैसे नया ब्रेश डिजाइनर को अपने साथ फैसन डिजाइनिंग करने का चांस दे कर तुम मेरे इसान को चुका सकती हो वाव मुझे तो खुद ऐसे ग्रेट फैसन डिजाइनर की तलास थी आज से तो नमखा जी मेरी हर ड्रेस कांसाइक्टमेंट में 50-50 के पार्टनर होंगे इसे के साथ ये कहानी यहीं समाप्त होती है तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट पे लिख करके जरूर बताना और अगर आपको वीडियो अच्छे लगी है तो इस वीडियो को लाइक कर देना चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर बेस कर देना थैंक्स पर वाचिंग में वीडियोज